किसानों की उन्नती ही देश की प्रगती है। किसानों की बदाहली भी किसी से छिपी नहीं रही है। देश का पेट पालने वाला किसान कई बार खुद भूके पेट सोने को मजबूर होता है। कभी प्रकृती की मार तो कभी बाजार में फसलों का सही भाव नहीं मिलना। किसानों के सामने बड़े संकट के रूप में होते हैं। खेती किसानी घाटे का सौधा कहलाने लगा है, जिससे कई बार अनदाता अपने हालात पर आँसू बहाने को मजबूर होते हैं। प्रदेश के मुखिया मनोहरलाल खुद किसान परिवार से आते हैं, लिहाज़ा उन्होंने किसानों के इस दर्द को महसूस किया है। और पिछले आठ सालों में कई ऐसी योजनाये चलाई हैं जिसका लाभ प्रदेश के किसानों को मिल रहा है। मुखिय मंतरी मनोहरलाल किसानों से आवान करते नहीं ठक रहें कि परमपरागत खेती को छोड़कर आधुनिक दोर तरेखे से खेती किया जाना लाभकारी है। ऐसा कर किसान न सिर्फ अपनी आमदनी बढ़ा सकेंगे बलकि प्राकृतिक संसाधनों जिसे पानी की भीक कम खपत होगी। प्राकृत खेती के उप्योग, उसके लिए नैचरल खेती के उप्योग, ये सारे करने होगे। और फिर उसकी मार्किटिंग करनी होगी। क्योंकि आज और्गनिक के लिए तियार तो बहुत लोग हैं। खरीदार कई बार नहीं होते हैं उसका अनाज पैदा होने के बाद मंडी में जाने के बाद पता नहीं लगता कि ये प्राकरतिक है क्या के नहीं है ये और्गेनिक है के नहीं है सब एक जैसा मिलता है शुरू में दो-तीन साल उसकी quantity भी कम होती है मात्रा भी कम होती है तो इसके लिए भी नए प्रियोग शुरू कर रहे है उसमें subsidy भी दे रहे है कि natural खेती के ओपर subsidy मिलेगी थोड़ी मात्रा कम भी हो तो भरपाई सरकार करेगी लेकिन उस बिमारी में से बार निकलना है पानी की कमी micro irrigation मुख्यमंत्री मनोहरलाल के भरोसे पर उतर कर जो किसान पारम पर एक खेती को छोड़कर आधोने खेती को अपना रहे है ऐसे किसानों को प्रदेश सरकार की ओर से प्रगतिशील किसान सम्मान से सम्मानित किया जा रहा है राज्यस्तर पर प्रथम पुरसकार प्राप्थ करने वाले किसान को पांच लाख रुपए की नकद राशी दी जा रही है इसी तरह तीन-तीन लाख रुपए के दो पुरसकार और एक-एक लाख रुपए के पांच पुरसकार दिये जा रही है इसके अलावा जिलास्तर पर 50-50,000 रुपए दिये जा रही है प्रगतिशील किसानों को दिये जाने वाले इस सम्मान के पीछे मुख्यमंत्री मनुहर लाल की सोच उन किसानों को प्रेरित करना है जो अभी भी पारम परिक्खेती कर रही है हमारे किसानों को और उसमें भी हर्याणा में प्रगतिशील किसान बहुत है मुझे पता कि आज से 6 साल पहले मने एक बार आकड़ा इकठा कराया था उस समय साड़े 500 किसान ऐसे थे जो प्रगतिशील थे अब ने का कि प्रगतिशील किसानों की योजना बनाओ अपने जैसे पांच किसान और त्यार करो ये टार्गेट दिया था और उसमें प्रगतिशील किसानों के लिए इनाम भी रखा था पर एक लाग दो लाग तीन लाग ऐसे कुछ राशी रखी थी ऐसे हो कोई प्रगतिशील किसान हैं जिनोंने अपने बराबर के किसानों के संख्या बढ़ाई हो और उनको कोई नाम मिला हो एक आद को मिला है क्या एक दो तीन चार पांच साथ आठ दस अभी दस पंदराई हैं मैं कहता हूं सभी साड़े पांच सो जो उस लिस्ट में थे उनको अपने जैसे किसान और बढ़ाने चाहिए अरे भाई हमारी आमतन तो है ही है लेकिन हम अपने प्रोसी के किसान को भी वैसा बढ़ा देंगे तो हमारी आमतन घटेंगे नहीं उस प्रकार की खित्ती वो करना शुरू कर देगा और प्रगति शील किसान ऐसे ऐसे है हमारे वो दादलू के क्या ना मैं दादलू वाले कड़बीर से अरबीर से बैठें हरबीर से अरबीर से नहीं आये हरबीर से का कड़ा है कि मैं एक एक अड़ में अपनी खेती में कि दसलाक रुपय कमाता। ओए एक साल में। ऐसेसे और कार्व किसान औरू जार चारचार-5 पांच लाक पास रुपय कमानेवाले। सब्जियों की बॉएी करते हैं। सब्ग्राइो का एक्सपूर्ड करते हैं। उन सब्जियों को दिली की होटलों में भीदशेसून और अच्छी नहीं प्रकार की समझिया, मौसम के इलावा गैर मौसमी फसले बुणा, बहुत बड़े काम करते हैं। जो किसान खुद को इस सम्मान का हकदार समझते हैं, हर्याना सरकार के क्रिशी तर्था किसान का लियान विभाग के वेबसाइट पर जाकर ओनलाइन आवेदन कर सकते हैं। किसान मित्र योशना के जरीए बड़े किसानों के साथ छोटे किसानों को जोड़ा जा रहा है। फसलों की सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध करवाया जा रहा है, मार्केटिंग पर विशेश फोकस किया जा रहा है, ताकि प्रदेश का हर किसान खुशाल हो सकता। किसानों के नाम पर राजनीतिक रूटियां तो खुब से की गई, चुनावी दावे और वादे भी हुए, लेकिन इस बात से मुह नहीं मोड़ा जा सकता कि प्रदेश में कई ऐसे चोटे बड़े किसान हैं, जिन्होंने खेती किसानी को नुकसान का सौदा मान लिया था। भी लाखों की कमाई हो सकती है। सब काम, चाहिए वो क्वालिटी का है, चाहिए बिमारियां खतम करने की बात है, केमिकल और पैस्टिसाइड से अपना रास्ता निकालने की बात है। इसमें नई नई टेक्नीक, आखिर हमरे कृष्णी विशुवद्याल है, इन से पेक्षा की जाती है, रिसर्च करो। काम करने के लिए यह हमने इनुवस्टी को लगाया है, कई संसाइं खड़ी हुई हैं कि हमारे इस काम में उस सयोग करें, हमने मार्केटिंग बोर्ड यह बनाया है, ताकि फसलों की खरीद का सिस्टम ठीक बन जाए, MSP पर फसलें बिक जाएं, हर्याना प्रदेश, पहला प्रदेश ऐसा है कि 11 फसले MSP पर हमने घोशित की है, सेंटर तो दो चीजा खरीता है, यह हूं और धान, गन्ना हमारी मिले ले लेती है, चौती फसल की गारंटी सेंटर नहीं देता है, हमने उसके साथ-साथ और अन्य फसलें, बाजरा है, मक्का है, मूंग है, कहीं तिलन है, यह सारी चीजें बढ़ा करके सबसे ज़्यादा फसले MSP और गोशित की है, और अगर कोई फसल MSP पर नहीं खरीदी जा सकती है, मानो सरकार की लिमिटेशन है, जो खरीदेंगे हमको उसका उपयोग भी करना पड़े उसमें फिर घाटा होगा सरकार को, हम सोचते हैं उस घाटे को लेने की बजाए, अगर किसान को भाव कम मिलता है, तो सीधा पैसा किसान को दे दिया जाए, उसके लिए हमने भावांतर भरपाई योजना लाकू की है, बीश के लगबग सबजियां और फल, इसके अंदर भा पाजार भाव का और MSP का जो अंतर है, वो सरकार आपको देगी, ताकि आपका MSP, वो सुनिश्चित हो जाए। और किसानों को अपने साथ जोडते हैं। इसी तरह किसानों की एक चेन बनती जाएगी, और एक किसान से दूसरे किसान प्रगतिशील किसान की श्रेणी में आते जाएंगे। गोध लेने वाले किसानों को उनके कारे के अनुसार पुरस्कृत किया जाएगा। प्रदेश मे किसानों का एक बड़ा तबका आर्थिक रूप से कमजोर है जिन्हें सरकार की ओर से हर संभव मदद दी जा रही है लिकिन सरकारी मदद से एक कदम और आगे बढ़ते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रगतिशील किसान मित्र योजना की शुरुआत की है इस योजना के तहट एक मजबूत और सफल किसान को आर्थिक रूप से कमजोर और कम जानकारी वाले सौक किसानों को गोद लेना होता है फिर उस किसान को आर्थिक रूप से मदद करनी होती है और ऐसा कर सभी किसानों को सफल प्रगतिशील बनाना होता है जाहिर है मुख्यमंतरी मनोहर लाल की सोच इसके जरिये किसानों की आमदनी बढ़ानी के साथ प्रदेश के विकास को रफ्तार देना भी है तो आपने देखा कि मनोहर राज में अंदाता के हित्मे किस तरह के कई ऐसे कदम उठाए गए हैं जिससे किसानों की आमदनी बढ़ाई जा सके हमारे साथ फलहाल के लिए इतना ही मुझे दीजिये जासत नमस्का